दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मेरी मम्मी की रसोई में। आज हम फिर से आपके लिए एक टेस्टी वीडियो लेकर आए हैं, जो कि होने वाली है हमारी फ्राई आलू मटर करी। तो बिना आपका टाइम वेस्ट करे बढ़ते हैं हम हमारी रेसिपी की तरफ। दोस्तों, पहले हम एक फ्राई पैन में एक कटोरी पानी डाल लेते हैं और फिर हम उसमें टमाटर को बीच में से काट के डाल देंगे। अब हम इसे करीबन पाँच से छः मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। आइए जब तक टमाटर तैयार होते हैं इतने हम आलू की कटिंग कर लेते हैं। लीजिए दोस्तों, हमारे आलू भी कट चुके हैं और हमारे टमाटर भी लगभग बनकर तैयार हो चुके होंगे। आइए अब हम अपने आलूओं को फ्राई कर लेते हैं, जिसके लिए पहले हम एक कढ़ाई में दो बड़े चमचे तेल डालेंगे। तेल के अच्छे से गर्म होते ही हम इसमें हमारे आलू भी डाल देंगे और हम इन्हें तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इनका कलर हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। लीजिए दोस्तों, हमारे आलू भी अब लगभग फ्राई हो चुके हैं। आइए अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम अपनी करी के लिए पेस्ट तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हम एक मिक्सी के जार में लहसुन, अदरक, प्याज और हरी मिर्च डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। लीजिए दोस्तों, हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। आइए अब हम साथ ही साथ टमाटर की प्यूरी भी बना लेते हैं। लीजिए, हमारी टमाटर की प्यूरी भी अब बन चुकी है। आइए अब हम अपनी आलू मटर करी बनाना शुरू करते हैं। हम उसी आलू वाले तेल में करीबन एक टीस्पून जीरा और साथ ही में बिल्कुल थोड़ी सी यानी कि एक पिंच हींग डाल देंगे। अब हम इसमें हमारा तैयार करा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और साथ ही साथ करीबन आधा कटोरी पानी भी ऐड कर देंगे।
दोस्तों, हमें इसे करीबन पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। चलिए, हमारा पेस्ट तो अब भुनकर अच्छे से तैयार है। आइए अब हम इसमें हमारे मसाले डाल लेते हैं। पहले हम इसमें एक टीस्पून हल्दी डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार, वन टीस्पून गरम मसाला और दो फुल स्पून लाल मिर्च पाउडर। और मसाला अच्छे से मिलाने के लिए साथ ही हम इसमें आधा कटोरी पानी और ऐड कर देंगे। अब हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे जिससे कि हमारी करी दिखने में और भी स्वादिष्ट हो जाएगी। एक फुल स्पून देगी मिर्च पाउडर। देगी मिर्च हमारी डिश में केवल रंग देने का काम करती है, इससे मिर्चों पर कोई भी असर नहीं पड़ता। करीबन पाँच से छः मिनट मसालों को अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें हमारी टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर देंगे। और दोस्तों, इसे भी आपको करीबन पाँच से छः मिनट अच्छे से भून लेना है। लीजिए दोस्तों, हमारी करी तो अब बनकर बिल्कुल रेडी है। आइए अब हम इसमें आलू ऐड कर लेते हैं। आलूओं को हम करी में एकदम अच्छे से मिला लेंगे। चलिए आलू अब अच्छे से करी में मिल चुके हैं। अब हम इसमें हमारी बॉइल्ड करी हुई मटर भी डाल देंगे और बस हम इन्हें करीबन दो से तीन मिनट और पकाएँगे और हमारी आलू मटर की करी बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगी। लीजिए दोस्तों, हमारी आलू मटर करी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसमें थोड़ा स्वाद बढ़ाने के लिए ऊपर से थोड़ा सा गर्म मसाला छिड़क देंगे और साथ ही में हरे धनिए से गार्निशिंग कर देंगे। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ हमारी आज की रेसिपी आलू मटर करी आपको पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे चैनल पर आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुँचे।